हेलो गाइस वेलकम टू मैं यूटूब चनल इस वीडियो में मैं बात करने वाला कॉम्रेंट गमरी के और से आने वाला CCTV कैमरे के बारे में विताउड वाइफा का आप इसे सेट अप कर सकते हो भी कि नहीं वो जैसे कि वाइफा कनेक्शन नहीं रहेगा तो यह आटोमेटिकल डिलीट होता है भी कि नहीं यह फिर आपको मैमरी कार्ड निकाल के स्पेस बनाना पड़ेगा वो सारी चीए तो आप इसोच्छों के अच्छा से CCTV कैमरा पर्चेस करने के लिए तो आपका बज़ट आराउंड 900 रूपिस के करीब है तो यह मैं Amazon से पर्चेस किया 999 का Amazon पे बॉक्स पेकिंग देखने को मिल जाता तो चलो करते से अन्बॉक बाकी बॉक्स के अंदर कुछ भी नहीं है तो बॉक्स के अंदर आगा यूजर मैनियूल और इसे किस तरह इंस्टॉल करना सेट अप करना इंस्ट्रक्शन दिया गया है साथ में आता है इसक्रू डाइवर इसे जो कि hold mount करने के लिए और यहां पको mount करने का भी देकने को मिल जाता है इधर आपको screw करना इसका da हो गया wall पे हो गया mount कर सकते हो साथ में adapter भी देखने को मिलेगा और साथ में micro usb cable आएगी जिसके तो current supply होएगा camera की बात के इदर camera की branding इदर नीचे के साइड में आपको reset का button और memory card लगेगी back side भी ethernet का port भी दिया गया wifi के तुरू भी connect होएगा आयर लाइट आपको complete इसके अंदर देखने को मिल जाता जो कि night vision के complete quality plastic material से बने उसे बहुत ही premium यूज किया गया तो चलो करते इसे power on तो जैसे कि मैंने इसे connect कर लिया हो कुछ इस टाइप का sound आएगा जैब यह first time स्टार्ट होगा इस टाइप से rotating होना स्टार्ट हो जाएगा camera को setup करने के लिए v380 pro आपको यह application download करना पड़ेगा play store से इधर दो option दियागे login और register कर लेता हूँ email पे code आएगा वह code को आपको डाल देना है registration successfully होने के बाद में फिर आपको login करना है login करने के बाद में इधर add device का option देगा इस पर tap करना है जो CCTV camera विसके नीचे QR code रहेगा विससे आप scan कर लीजे तो जैसे कि देख सकते हूँ यह वाला QR code है तो इसने device को find कर दिया और add device पर tap कर देना है इसको कौन से रूम में setup कर रहे हो for example मैं home क्लिक करता हूँ finish पर क्लिक कर देता हूँ इसके बाद में बारकोड आएगा इस बारकोड को आपको save कर देना है तो जैसे कि लगा हूँ आपको इदर से इन से बात करना तो इस camera के तुरू वह भी possible हो जाती जो कि camera के अंदर भी mic और speaker और अपने phone के तुरू भी आप बात कर सकते हो direct more के option पर tap करोगे तो inverse का मतलब होता है इनके सब ceiling अगेरा पर wall पर लगा रहे तो inverse कर सकते हो preset pts motion track option pts calibration का भी options जाता है और sd card के अंदर क्या setting देखने को मिलेगा वह भी में बतायता हूँ इदर आपको जैसे के अल्लाराम का option दिया गए कुछ इस type का sound आएगा जबी भी आप इना इस alarm का on करोगे और इधर hd और hd दोनों modes आपको देखने को मिल जाते है hd के अंदर थोड़ा सा data ज्यादा यूज होगा आपका wifi का connection slow है तो आप hd mode भी रख सकते हो इधर आपने multiple camera लगा हुए तो यह different box जैसा हो जाएगा जिसके अंदर different camera का आपको view देखने को मिल जाएगा इसे आपको full screen करना है तो कुछ इस type से tap करोगे तो आप full screen भी कर दो होएगा left side में move करने पर कुछ इस type से move होएगा अब मैं इसके अच्छी काड भी लगा देता हूं सो यह मेरा wifi से connection successfully हो चुका है तो आप back पर प्रेस करोगे तर तीन डॉट दिया हुआ है जिसके अंदर आपको setting का share का और delete का option देखने को मिलता है जैसे आप setting पे click करोगे जनरल हो गया network या password device framework recording का setting देखने को मिलेगा advanced setting तो हम एक बार advanced setting के अंदर आते जिसके अंदर इसक इसको क्लिक कर देता हूँ और event recording दोनों में on रखता हूँ और निचे के side में कुछ information भी दिया गया है जिसके अंदर आपको read and write automatically देखने को मिल जाता है इनके साब की memory card अच्छी quality की नहीं है तो इसको आप format करके फिरी इसे use कीजे और इन्होंने suggest कि अब at least four class के उपर से memory card जो कि बाइक है जो मतलब memory card के उपर class 10, 5, 6 mention रहता है तो at least जितना ज्यादा रहेगा इतना बहता रहेगा तो यह हमारे जो भी चीज हो रही है सारी के सारी event अभी automatically record हो रही है continually recording रखा हुआ है तो इधर जैसे मैं replay पर प्रेस करूँगा तो इधर आप देख से तो memory card पर प recording है और in case recording को आपको इधर से download करना है या फिसका photo लेना वो भी possible हो जाता है और जैसे फिर से मैं replay पर प्रेस करूँगा तो यह हमारी latest recording भी आगे आगे update होते रहेगी सारा का सारा recording इसके अंदर दिखते रहेगा अब मैं फिर से back आ जा तो अब आपको doubt रहता है कि without wifi का ही record करेगा भी किने तो यह भी हम अभी live test कर लेते तो अभी यह successfully हमारे wifi सा connect है इसके वएसे मेरे phone के अंदर जो कि live session दीख रहा है अब मैं मेरे wifi connection को बंद कर देता हूं जिससे कि अब बाखी की जो recording रहेगी वो record होती है भी किनी timing की बात कर अभी 642 हो रहा है अब मैं जाके मेर record हो रहा है भी किने तो complete हम one minute का जो कि recording देखेगे जो कि without wifi का तो वो कुछ भी record होता है भी किने इनकेस इसके अंदर update नहीं होगा तो हम इसे remove करके memory card को जो कि computer के लगा के भी चेक कर लेते तो without wifi का रिकॉर्ड होता है भी किने बिना wifi का आप इसको normal CCTV camera की तरह यूज कर connect नहीं हुआ भी phone के अंदर जैसे connect होगा wifi दिख जाएगा तो मेरा wifi फिसे इसके अंदर भी automatically connect होगे इसके अंदर भी connect हो जाता है अब मैं replay पर प्रेस करता हूँ जैसे कि मैंने आपको बताया हम 642 के करीब हमने recording को जो कि stop किया था इधर आपको जो कि time देखने को मिल जाए तो जो कि मैंने phone को उठाया और इधर मैं माइक कॉन करता हूँ जैसे कि हमें थोड़ी और ज्यादा clarity हो जाएगी तो यह मैं फिर से आया बैठा और मैंने मेरे wifi को बंद किया तो इधर आप देख सकते हो जैसे कि है ना यह मैं clap कर रहा हूँ तो यह जो भी event मैंने किया सारा का सारा जो कि है ना इसका wifi connection disconnect था तो अटोमेटिकली memory card के अंदर भी जो कि wifi disconnect हो जाता तो यह record continuously करता रहेगा यह memory card से जो कि आपको जब phone के अंदर देखोगी तो वो time पे wifi connection जरूरी है और एक बार आपने setup कर लिया बाद में कहीं भी आप कोई भी state में कहीं भी दूर हो अपने normal internet से भी access ले सकते हो इनकेस आपको दो device में जो कि देखना है आपके भाई को भी देखना है तो इसको time आपने setting की रहेगी वो setting permanent रहेगी और in case camera को आप sale करने के लिए सोच रहे हो कोई भी third person को वो case पर आपको सबसे पहला जो भी device के अंदर इसको यूज किया हुआ है वो device से remove करना पड़ेगा इसके अंदर reset का button पर reset के button पर click भी कर दोगे फिर से कोई भी बंदा रहेगा इस करना है डिलेट पर option देखने को मिल जाएगा profile पर जाके अपना account भी डिलेट कर सकते हो तो इसके बाद में फिर इस camera को resell करोगे तो बाद में ही sale करना तब जाके वो बंदा इस camera को जो कि फिर से add कर पाएगा अपने phone के अंदर तो अब मैं आपको night vision भी बताये तो किस तरह work करता है तो मैं मेरे घर के जाके light को बंद कर देता हूँ तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने light complete बंद कर दिया और इधर मेरे जो computer की light है इन्हें भी बंद कर देता हूँ सो यह automatically देख सकते हूँ night vision में आ चुक है तो पूरा अंदेरा है रात को कोई घर में घुस रहा है तो वो भी एकदम बहता तरीकी से काम करता हूँ इधर यह अलग अलग light थी वह आयहार light है इधर मैं इसे जो कि turn करता हूँ ओपर face पे भी दिखा देता हूँ कुछ इस automatically night vision में आ जाता है जब आप इसे रात के टाइम पे और अपने आप जैसे light अगी उजाला होएगा तो नॉर्मल मोड में आ जाएगा तो इसका लास option रहता है memory card को निकाल के वह computer या फिर इसके phone में OTG से connect करके जो की देख सकता है तो अब हम वह भी देख लेते इस memory card के अंदर कौन सी file बनेगी क्या file बनेगी और इसे किस तरह access कर पाएगे तो memory card निकालने के लिए direct आपको camera को बंद कर देना और direct आपको इस not recognize हो गया, corrupt हो गया, ऐसा issue आ जाता है, जो कि local card reader जो कि material लेता है, अच्छा नहीं उसके जाता है, रश्ट होने के कराण आपकी memory card भी खराब हो जाती है, मैं आपको स्रेश करूं, आप कोई भी local card reader कभी भी मत purchase करना, मैंने बहुत सारे card reader यूज़ के और बहुत सारी memory card corrupt हो memory card खराब होने का issue नहीं होता है, पर main issue होता है, इसके अंदर जो data, image, memory वगयरा जो भी रहती है, वो सारी के सारी चले जाती है, और फिर से आना बहुत ही मुस्किल हो जाता है, इस card reader के अंदर OTG, USB और micro USB तीनों support है, तो जिसके कराण आपके पास computer नहीं है, तो phone के अंदर लगा के आप देख सकते हो, तो इधर जो कि मेरी memory card show हो गई हो, कितना MB यूज हो भी आप देख सकते हो, इसमें मैं क्लिक करूँगा record file नाम से एक folder create हो, इसके अंदर जो कि आप देख सकते हो, एक 2023 6 और 5 जो कि छटा मैना और 5 तारिक जो आज का date and time है, जैसे कि मैं दिखा देता हूँ, पांस तारिक के जून, छटा मैना और जो time है, तो आपको folder नाम से create हो जाएगा, इधर दो folder create होएगा, इधर एक recording का नाम बनेगा, एक ये वाला folder create होएगा, जिसके अंदर आपको multiple recording देखने को मिल जाएगे, तो हम सबसे पहला और इधर जो record बना हुआ है, 13 MB का, इसको सबसे पहला हम play करके देख लेते हैं, तो इसके अंदर आपको almost जो देख सकते हो complete ये recording overall देखने को मिल जाती, timing की बात करें, जो कि 6 बच के 47 मिनट का complete recording किया हुआ है, इसके बात में फिर main हम folder के अंदर चल जाते है, जो कि हमारा main file बना हुआ, इसके अंदर 3 recording है, जिसके अंदर में wifi को जाता हूँ, बंद करता हूँ, चालू करता हूँ, टैप करता हूँ, और इसके अंदर आपको voice API आएगा, mic की quality की बात करें, तो ठीक ठाक mic quality जादा भी भाहतर नहीं बोल सकते हो, जादा भी खराब नहीं बोल सकते हो, इस तरह आप जितनी भी आपकी जाते हैं, या फिर 2024 में देख रहें, उस इस मन्द में इस टाइप के CCTV डेट होते रहते हैं, जो लिटेस वाले रहें की विन की लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, तो आपको ये वीडियो अच्छा लागा रहेगा, जाते हैं तो ये वीडियो को लाइक कर